यूबी में जारी रहेगी मदर्सों की पड़ाई इलाबाद हाई कोट के फैसले पर सुप्रीम कोट ने लगाई रोक सुप्रीम कोट ने शुकरवार को सुनवाई के दौरान उतर प्रदेश बोर्ड मदर्सा एजुकेशन एक्ट 2004 को असमविधान एक करार देते हुए इलाबाद हाई कोट के फैसले पर रोक लगा दी है सुप्रीम कोट ने कहा इलाबाद हाई कोट का यह निसकश है कि मदर्सा बोर्ड की स्थापना दर्म निस्पेखशता यानि की सेकुलरिज्म के सिध्धानतों का उलंगन है सुप्रीम कोट ने 22 मार्च के आदेश को चनौती देने वाली अपीलों पर नोटिस जारी किया है सुप्रीम कोट ने शुकरवार को सुनवाई के दौरान उतरपरदेश बोर्ड मदर्सा एजुकेशन एक्ट 2004 को अस्सम विधान एक करार देते हुए इलाबाद हाई कोट के फैसले पर रोक लगा दी है सुप्रीम कोट ने कहा इलाबाद हाई कोट का यह निसकश की मदर्सा बोध की स्थापना धर्मन रिपेक्षिता यानी सेकुलरिज्म के सिध्धानतों का उलंगन है 22 मार्च को हाई कोट ने सुनाया था फैसला गत 22 मार्च इलाबाद हाई कोट की लखनव बेंच ने यूपी बोर्ड ओफ मदर्सा एजुकेशन एक्ट 2004 को असमविदानिक करार दिया है इसके साथ ही नियाले ने राजसरकार को आदेश दिया है कि वे प्रदेश के मदर्सों में पढ़ने वाले चातरों को अपचारे के एजुकेशन सिस्टम में दाखिला दे यह आदेश नियाय मूर्ती विवेक चौधरी और नियाय मूर्ती सुभाष विद्यार्ती की खंड़ पीट ने अंशुमान सिंग राठोर की रिट याचिकापर पारित किया था यूपी में 16,000 मदर्से बता दे कि यूपी में करीब 16,000 मदर्से हैं जिसमें कुल 13.57 लाख चातर हैं कुल मदर्सों में 560 अनुदिनत मदर्से हैं जहां 9,500 सिख्ष्यक कारिड़त है यूपी के अलप संख्या कल्यान मंत्री ओम प्रकाश राजबर ने कहा कि मदर्सा अज अजुतल उलूम के मैनेजर अंजु मकादी के तरफ से हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती ही दी गई है खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास कबर के साथ तब तक के लिए नमश्कार दिखते रहिए दाखबरदा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर विशशक वास्तुकला और विशशक्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तुकला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं प्लीज विजिट था मांटें कैफे एंड बेकरी फॉर फास्ट खूड नियर्बाइ सुहागी बाइपास